हेलो स्टूडेंट्स, हम आज की इस वीडियो में बेरोजगारी के अर्थ, कारण एवं बेरोजगारी को दूर करने के उपाय के बारे में विस्तार से जानेंगे। अब हम लोग आज के अपने टॉपिक की ओर चलते हैं। सामान्य अर्थ में बेरोजगार उस व्यक्ति को कहा जाता है जो बाजार में प्रचलित मजदूरी दर पर काम करना चाहता है, लेकिन उसे काम नहीं मिल पाता। इस प्रकार बेरोजगारी वह परिस्थिति है जिसमें व्यक्तियों में काम करने की इच्छा एवं योग्यता रहने के बावजूद काम नहीं मिल पाता है। भारत में बेरोजगारी का मापन एन एस एस ओ द्वारा किया जाता है। अब हम लोग बेरोजगारी के प्रमुख कारणों को देख लेते हैं। बेरोजगारी का पहला प्रमुख कारण है जनसंख्या में वृद्धि। वर्तमान में बेरोजगारी का प्रमुख कारण जनसंख्या में वृद्धि है। जनसंख्या की अत्यधिक वृद्धि रोजगार के अवसरों में कमी लाती है, जिसके कारण बेरोजगारी उत्पन्न होता है। बेरोजगारी का दूसरा प्रमुख कारण है दोषपूर्ण शिक्षा प्रणाली। बेरोजगारी की समस्या का एक प्रमुख कारण दोषपूर्ण शिक्षा प्रणाली है। भारत की शिक्षा प्रणाली दोषपूर्ण है। उपयुक्त शिक्षा के अभाव में व्यक्ति अच्छा रोजगार हासिल नहीं कर पाता है। यही कारण है कि भारत में बेरोजगारी जैसी समस्याएं उत्पन्न हो रही है। बेरोजगारी का अगला प्रमुख कारण उदारीकरण है। उदारीकरण भी बेरोजगारी का एक प्रमुख कारण है। उन्नीस सौ इक्यानवे में नई आर्थिक नीतियों को अपनाने के पश्चात भारतीय अर्थव्यवस्था में कई परिवर्तन हुए। बड़े बड़े उद्योग धंधों की स्थापना तो हुई, परंतु साथ ही छोटे छोटे लघु एवं कुटीर उद्योग बर्बाद हो गए, जिस कारण इन उद्योग धंधों में लगे मजदूर बेरोजगार हो गए। बेरोजगारी का अगला प्रमुख कारण निर्धनता है। निर्धनता भी किसी व्यक्ति के बेरोजगार होने का एक प्रमुख कारण है। निर्धन व्यक्ति अच्छी शिक्षा प्राप्त करने से वंचित रह जाता है, जिससे वह एक अच्छा रोजगार प्राप्त नहीं कर पाता है। बेरोजगारी का अगला प्रमुख कारण मशीनीकरण है। मशीनीकरण भी व्यक्ति के बेरोजगार होने का एक प्रमुख कारण है। पहले उत्पादन का ज़्यादातर कार्य लोगों द्वारा करवाया जाता था, परंतु वर्तमान में लगभग सभी कार्य मशीनों द्वारा किया जाता है। बेरोजगारी का अगला प्रमुख कारण तृतीयक क्षेत्रों की धीमी गति है। भारत में तृतीयक क्षेत्रों का विस्तार सीमित होने के कारण इंजीनियरों, प्रौद्योगिकी रूप से प्रशिक्षित व्यक्तियों, डॉक्टरों और अन्य सभी तकनीशियनों में बेरोजगारी उत्पन्न हो गई है।
बेरोजगारी का अगला प्रमुख कारण महिलाओं द्वारा नौकरी है। स्वतंत्रता के पूर्व बहुत कम महिलाएँ नौकरी करती है, लेकिन आज सभी क्षेत्रों में महिलाएँ नौकरी कर रही है, जिससे पुरुषों में बेरोजगारी बढ़ रही है। बेरोजगारी का अगला प्रमुख कारण त्रुटिपूर्ण आर्थिक नियोजन है। भारत में अपनाई गई आर्थिक नियोजन की नीति दोषपूर्ण है। हमारे देश के लिए रोजगार प्रधान योजनाओं की अधिक आवश्यकता है। इस कारण भी बेरोजगारी की मात्रा में निरंतर वृद्धि हो रही है। बेरोजगारी का अगला प्रमुख कारण पूंजी निर्माण की धीमी गति है। देश में पूंजी निर्माण की गति बहुत ही धीमी एवं निम्न रही है, जिसके कारण उद्योगों, व्यवसायों व सेवाओं का विकास भी धीमी गति से ही हुआ है, जबकि जनसंख्या में वृद्धि तीव्र गति से हुआ है। इस प्रकार रोजगार सुविधाएँ उस दर से नहीं बढ़ पाई है। बेरोजगारी का अगला प्रमुख कारण विदेशों से भारतीयों का आगमन है। पिछले कुछ वर्षों में कुछ देशों में निवास करने वाले भारत के लोगों को निकाला जा रहा है, जैसे ब्रिटेन, लंका, युगांडा, कीनिया इत्यादि प्रमुख देश हैं। इन देशों से भारतीयों के आने से भी बेरोजगारी में वृद्धि हुई है। बेरोजगारी का अगला प्रमुख कारण प्रशिक्षण सुविधाओं का अभाव है। भारत में नए नए उद्योग धंधे स्थापित हो रहे हैं, लेकिन यहाँ की जनता में उसके कार्य को करने के लिए प्रशिक्षण सुविधाओं का अभाव है, जिस कारण अधिकांश जनसंख्या बेरोजगार है। नेक्स्ट है अशिक्षित एवं अकुशल श्रम। अधिकांश भारतीय श्रमिक अशिक्षित, अकुशल और अप्रशिक्षित हैं, जिस कारण भी उन्हें रोजगार नहीं मिल पाता है। बेरोजगारी का अगला प्रमुख कारण श्रम की गतिशीलता का अभाव है। रूढ़िवादिता तथा पारिवारिक मोह के कारण भारतीय श्रमिकों में गतिशीलता का अभाव पाया जाता है। बेरोजगारी का अगला प्रमुख कारण विकास की धीमी गति है। बेरोजगारी का मुख्य कारण विकास की धीमी गति भी है। रोजगार का आकार प्रायः बहुत सीमा तक विकास के स्तर पर निर्भर करता है। विकास की गति धीमी होने से रोजगार के अवसर भी धीमी गति से बढ़ रही है, जबकि जनसंख्या में वृद्धि तीव्र गति से हो रही है।
अब हम लोग बेरोजगारी को दूर करने के उपाय को देख लेते हैं। बेरोजगारी दूर करने का पहला उपाय है जनसंख्या वृद्धि पर नियंत्रण। जनसंख्या वृद्धि पर नियंत्रण करके भी बेरोजगारी की समस्या को दूर किया जा सकता है। बेरोजगारी दूर करने का अगला उपाय है शिक्षा प्रणाली में सुधार। शिक्षा प्रणाली में सुधार करके बेरोजगारी की समस्या को दूर किया जा सकता है। बेरोजगारी दूर करने का अगला उपाय है लघु उद्योग, कुटीर उद्योग एवं हथकरघा उद्योग का विकास। लघु, कुटीर एवं हथकरघा उद्योग का विकास करके भी बेरोजगारी की समस्या को दूर किया जा सकता है। बेरोजगारी दूर करने का अगला उपाय है औद्योगिकरण। औद्योगिकरण से भी बेरोजगारी की समस्या को दूर किया जा सकता है। बेरोजगारी दूर करने का अगला उपाय है मशीनों के स्थान पर मजदूरों से काम। इससे भी बेरोजगारी की समस्या का समाधान किया जा सकता है। बेरोजगारी की समस्या को दूर करने का अगला उपाय है तकनीकी शिक्षा। लोगों को तकनीकी शिक्षा देकर भी बेरोजगारी को कुछ कम किया जा सकता है। बेरोजगारी की समस्या को दूर करने का अगला उपाय है सरकारी एवं गैर सरकारी संगठनों में रोजगार सृजन। सरकारी एवं गैर सरकारी संगठनों में रोजगार सृजन करके भी बेरोजगारी की समस्या का समाधान किया जा सकता है। बेरोजगारी की समस्या को दूर करने का अगला उपाय है उद्योगों के लिए सुगम एवं सरल ऋण उपलब्ध कराना। उद्योगों के लिए सुगम व सरल ऋण उपलब्ध कराने की सुविधा देकर भी बेरोजगारी को कुछ हद तक दूर किया जा सकता है। इसी के साथ मेरा आज का वीडियो समाप्त होता है। हम लोग फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।